हेलो एवरीवन, मैं परम स्वागत करता हूं आप सबका अपने प्लेटफॉर्म BRIGHT HORIZONS पर। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि बढ़िया होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, हमें पहले ही पता चल चुका था कि फिज़िकल 15 से ना होकर अब 24 को होंगे। तो पहले नोटिस बड़ा वायरल हुआ था कि 24 से फिज़िकल स्टार्ट है। तो अभी एक और नोटिस है जो अपडेट हमें मिला है, वो काफ़ी नोटिस वायरल हो रहा है, जिसमें ये लिखा हुआ है, जहाँ से हम नोटिस को देख लेते हैं थोड़ा सा है क्या नोटिस में। जैसे हाँ, यहाँ पे चलते हैं, सेंटर वाइज, ठीक है, सेंटर वाइज जो P S T P E T का जो शेड्यूल है वो 24 से लेकर 8 मई तक है। 24 अप्रैल से लेकर 8 मई तक शेड्यूल है। और इस फिज़िकल को कंडक्ट कौन करवा रहा है? फिज़िकल को कंडक्ट करवाने की जो नोडल एजेंसी है वो है सीआरपीएफ। जैसा कि हमें पता है कि एसएससी सिर्फ रिजल्ट शो करती है या एग्ज़ाम लेती है, उसके बाद हमारा फिज़िकल और जो मेडिकल होता है वो कोई और नोडल एजेंसी होती है जो कंडक्ट करवाती है। तो सीआरपीएफ फिज़िकल कंडक्ट करवा रही है और फिज़िकल हमारे स्टार्ट हैं 24 से लेकर 8 तक, ठीक है। ऑल इंडिया में सेंटर बने हुए हैं ये, ठीक है। पीएसटी पीईटी के सेंटर और पीएसटी पीईटी के बोर्ड बने हुए हैं, ठीक है। 105 सेंटर हैं और टोटल सबको मिलाकर 109, ठीक है, बोर्ड बने हुए हैं, 105 और 109। तो जहाँ से हम नीचे देखते हैं कुछ सेंटर के डिटेल, हाँ ठीक है। जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं एमकेजी, ठीक है, एमकेजी में सेंटर बना हुआ है, ठीक है। जहाँ पे कैंपस है बिहार, ठीक है। यहाँ पे एसएचक्यू बिहार पे सेंटर बना है, बिहार में किशनगंज सेंटर बना हुआ है बीएसएफ का, ठीक है। किशनगंज में 2 सेंटर बने हुए हैं बिहार के, एक सीआरपीएफ का सेंटर बना हुआ है। यहाँ पे अगर हम देख रहे हैं, यहाँ पे बिहार पे आए हैं नीचे, जहाँ पे एसएसबी का सेंटर बना हुआ है बिहार में। थोड़ा और नीचे आए थे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे यूपी में सेंटर बने हुए हैं, ये यूपी के सेंटर हैं, अलग-अलग सेंटर बने हुए हैं यूपी पे। यहाँ पे ये भी बताया हुआ है कि टोटल कितने कैंडिडेट हैं बुलाए हुए हैं, मेल कितने बुलाए हैं और फीमेल कितने बुलाए हैं, और कब से कब तक चलेगा इन सेंटरों में फिजिकल, ठीक है, कितने दिन चलेगा। जैसे इस सेंटर में क्या है, मेल कितने बुलाए हुए हैं, 4749 मेल बुलाए हुए हैं और फीमेल कोई भी नहीं बुलाई हुई। और 24 से लेकर 18 तक ये फिजिकल चलेगा, 12 दिन चलेगा इस सेंटर में फिजिकल। अलग-अलग सेंटर का अलग-अलग शेड्यूल है। तो हम थोड़ा और नीचे चलते हैं, यहाँ से, हाँ, यहाँ से जो उड़ीसा के सेंटर हैं, हम्म, हैदराबाद के सेंटर हैं, यहाँ पे पुणे के हैं, अगरतला के हैं, जम्मू के सेंटर दिखाता हूँ आप लोगों को मैं, ठीक है। जम्मू में कितने सेंटर बने हुए हैं? जम्मू में 1 2 3 4, जम्मू में 4 सेंटर बने हुए हैं। एक बडगाम डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है पीएसएफ का, और जम्मू में और लेह डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है, ठीक है। लेह तो अलग जो टी आर गई अब उसमें बना हुआ है। और मेन जम्मू में, जम्मू डिवीज़न में दो सेंटर बने हुए हैं, एक बी एस एफ का और सी आर पी एफ का। बी एस एफ का पलौरा में बना हुआ है और सी आर पी एफ का बनतलाब में बना हुआ है। जहाँ तो आपका फिजिकल बनतलाब में आ सकता है, यहाँ तो आपका फिजिकल पलौरा में आ सकता है, ठीक है। वो तो एडमिट कार्ड पे ऊपर बताया जाएगा कि एडमिट कार्ड में कितने, ठीक है। यहाँ से देखें बी एस एफ में 384 फीमेल को बुलाया हुआ है, ठीक है, और सी आर पी एफ में 800 फीमेल को बुलाया हुआ है। 24 से 8। और सी आर पी एफ की बात करें 24 से 6 तक चलेंगे ये फिजिकल, 6 मई तक। और ये ऑल इंडिया सेंटर की लिस्ट है, पूरी समरी है यहाँ पे। मुजफ्फराबाद में, ठीक है, अलग अलग इम्फाल में, जम्मू में, ये सारे सेंटर हैं। टोटल 109 सेंटर हैं, यहाँ से हमें देखने को मिल रहा है टोटल 109 सेंटर हैं। तो मतलब अब इतना तो फाइनल हो गया है कि भाई फिजिकल हमारे 24 को ही होंगे, फिजिकल हमारे 24 को ही होंगे। 24 से स्टार्ट होके 8 तक फिजिकल चलेंगे, 24 से 8 तक फिजिकल चलेंगे। एक या दो दिन में, आज शाम को या कल सुबह तक आपको एडमिट कार्ड देखने को मिल सकता है। इस पहले होता था कि एडमिट कार्ड हफ्ता एक पहले आते थे, बट अब एडमिट कार्ड आपके 4 या 5 दिन पहले देखने को मिलेंगे। तो जिन बच्चों ने फिजिकल की तैयारी स्टार्ट नहीं की है वो फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। तो मैं आपको दिखा दूं कि फिजिकल में होता, आता क्या क्या है। यहाँ से देखते हैं कि फिजिकल में क्या क्या होता है। लड़कों के लिए सबसे पहले जब हम अंदर जाएंगे, ठीक है, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि आपने फिजिकल में क्या क्या लेकर जाना है। जिन बच्चों ने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है वो मेरी वीडियो देख लें, वहाँ पे मैंने बताया हुआ है कि फिजिकल में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। तो यहाँ से हम देख लेते हैं कि फिजिकल में होगा क्या। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, एक एडमिट कार्ड लेकर जाएंगे और एक आईडी प्रूफ और पासपोर्ट साइज़ फोटो मैंडेटरी है। एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ हमारा पहले चेक होगा एंट्री पे, उसके बिना वो एंट्री नहीं करने देंगे। देन उसके बाद हमारी बायोमेट्रिक होगी, ठीक है। बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट लेने के बाद वो आपको बिठा देंगे साइड पे। उसके बाद क्या करेंगे वो, मेल के लिए 5 किलोमीटर 24 मिनट में आपने रनिंग करनी है और फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में आपने रनिंग करनी है, ठीक है, जो लद्दाख रीजन के बाहर के हैं। और जो लद्दाख रीजन के हैं वो 1.6 किलोमीटर रनिंग करेंगे, 1600 मीटर रनिंग होगी साढ़े छः मिनट में लड़के, और 800 मीटर रनिंग करेंगे 4 मिनट में, जो लद्दाख रीजन के लड़के लड़कियां हैं, ठीक है। उनके बाद और क्या है, ये तो हो गया पीईटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। और पीएसटी की अगर हम बात करें तो जो मेल होंगे, जो बॉयज़ हैं, लड़के हैं, उनके लिए हाइट 170 सेंटीमीटर लगेगी और फीमेल की 157 सेंटीमीटर हाइट है। जिन बच्चों की इनसे कम हाइट होगी वो उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ स्ट्रेचिंग वगैरह कर लीजिए, अगर 1-2 सेंटीमीटर बढ़ सकती है एक्सरसाइज करने से तो अच्छी बात है। उसके बाद जो शेड्यूल ट्राइब के कैंडिडेट हैं, मेल 162 सेंटीमीटर उनकी हाइट लगेगी, ठीक है, और जो फीमेल्स हैं 150 सेंटीमीटर। और जहाँ से एक चीज़ देखने को मिलती है कि हाँ यहाँ पर आ जाओ, ठीक है, जो इन रीजन से बिलोंग करते हैं जिनके पास डोगरा है, ग्वालियर, कुमराव, मराठा, हिमाचल प्रदेश, असम, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, इस रीजन के जो कैंडिडेट हैं उनके उन वो अपना डोमिसाइल साथ लेके जाएँ, डोमिसाइल ज़रूर साथ लेके जाएँ। उनके 65 सेंटीमीटर, 165 सेंटीमीटर हाइट शूट है, जहाँ तक उनकी हाइट चल सकती है, और लड़कियों की हाइट 155 सेंटीमीटर तक चलेगी, ठीक है। ये सारा कुछ होगा। तो उनके बाद अगर हम चेस्ट की बात करें, जहाँ पे उन्होंने चेस्ट नहीं लिखा, हम्म, हाँ यहाँ पे आगे नीचे चेस्ट, ठीक है। लड़कों की चेस्ट लगेगी 80 सेंटीमीटर चेस्ट होगी, अनएक्सपेंडेबल जो जनरल कैंडिडेट के होंगे, और 5 सेंटीमीटर उनकी लगेगी एक्सपेंड करके। देन उसके बाद हम नीचे चलते हैं, जो इस इन रीजन्स को बिलोंग करते हैं, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, इन रीजन्स को बिलोंग करते हैं, उनकी 78 लगेगी चेस्ट और 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंडेशन चाहिए होगी। और जो इन रीजन से हैं वो अपना डोमिसाइल ज़रूर साथ लेकर जाएँ, ठीक है। तो जिन बच्चों ने तैयारी नहीं स्टार्ट की है वो फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। With you best of luck, और आशा करता हूँ कि आप सभी लोग जल्दी से जल्दी यूनिफॉर्म पहनें।